तो चलो बच्चो आज हम लोग Chapter 1 का Control and Coordination in Animals जो Chapter 1 पढ़ रहे थे जिसमें हम लोगोंने पढ़ चुका था अभी तक Plant Movement और Plant Hormones ये दो topics पर हमने यो बनाके दी थी आप लोगो चलिए आज हम लोग पढ़ लेते हैं और एनिमल्स और Adrenal Gland अब हम लोग दूसरा एक Gland पढ़ेंगे इसको कहेंगे इद्रिनल Gland आप लोग देखो हें किड्नी है हमारे रीट की हड्डी के तरफ पीछे पीठ की तरफ यह इस्तित होता है रीट के हड्डी के दुन तरफ लेप्र हेंड साइड में इसको एड्रिनल कहते हैं यहां देख रहा है तो नुट के ऊपर इस्थी था एड्रेण्ट एंटी पट्नि और ग्लेड और अदेक्क आने सुपर रिड्रेल ग्लेक्ट से वी इसको जाहते हैं और डिये यह क्या काम Green 없다 घ्रेट कि प्र प्रिस्टी प्ल सबाइबे डिनना में ज्यादा मॉड़नारा वेजता है और रिद्शनार में ज्यादा मात्रा में तरहां भातारीन वेजता है और बॉड़ेंग बन्रिद्रेंग को भी बढ़ा देता हो ऑ और इसता से हमारे बॉड़ी में आचानक जो है तीन तरह के परिबटन करने भी मदद करता है थ्री एफ कहते हैं इसको आचानक किसी भी तारण से यह अगर हमारे फियर है अगर पैदा हो जाता है एक एफ का मतलब फाइट हो गया अगर लडाई सुरू हो गया और फ्लाइट फियर फाइट एंद फ्लाइट यह मतलब है इसता है इसे हमारे यह हट बीट को बढ़ाकर ब्लाट पैसर को बढ़ाकर एयर पैसे से को बढ़ा कर हमें वह फायर फाइट और फ्लाइट करने में हेल्थ करता है टू एडजस्ट दा सिचुएशन ताकि इस सिचुएशन जैसा भी हो उसमें हम लोग हो रिकॉर्डमेंट के अनुसार हम लोग उस अवस्थाग में हम लड़ाई हो संघर्श हो मारपीठ हो वैसे बातरों में अपने आपको हम एड्जस्ट कर पाएं इसलिए इस फॉर्मोन को निकलता है कॉण सो है एडिनेलिन हरमन इमर्जन्सी हर्मन कहते है काम मात्रा निकलता है vapor निकलता है छादा मात्रा में निकलता है तो इसमें नर्वस सिस्टम और यह हमारा नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करता है दिरिंग फियर फाइट वह किसमें फाइट के समय हेल्प टु टेकल सिचुएशन आइड केस ओडिंजर प्रोमोट करेस्ट फ्लाइट और ज्यादा मातरा में जब यह निकल जाता है हाइपर सिक गया बंब गिरने लग गया कहीं जंगल में शिकार के बीच फस गये तुम कोई भी खत्रे की इस्तिती में यह फियर फाइट और लड़ाई जगड़े इस्तिती में वह को कंट्रूल करता है फाइट करने लड़ने के लिए सास हेल्प करता है टैकल सिचुएशन को टैकल कर पा करते हैं कैसा लगा तुम लोग बताओं है तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को सेर करो और लाइक कर, कोमेंटů जरो करो, कोमेंट नहीं करते हो comment box में लिखो क्या किस तरह का वीडियो होना चाहिए और next वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं आगे इसी chapter का last part हम लोग बनाएंगे तो चलो चलो बहुत बहुत धन्यवाद है